हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम इनपुट और आउटपुट operations के बारे में जानेंगे। Python प्रोग्राम में कैसे आपको इनपुट लेना है, कैसे आपको Python प्रोग्राम का आउटपुट देना है, ठीक है। तो हम ये दोनों operations इस वीडियो में सीखने वाले हैं। ये Python सीरीज़ के आठवां क्लास है। बाकी क्लासेस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, अगर आपको देखना है तो आप उनको भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्लास को। सबसे पहले हम समझते हैं आपको आउटपुट कैसे प्रिंट करना होता है। तो आउटपुट को प्रिंट करने के लिए Python में प्रिंट फंक्शन दिया हुआ है। प्रिंट फंक्शन प्रिंट करता है कुछ मैसेजेस को स्क्रीन पर, ठीक है। आपको सिंटैक्स यानी लिखना कैसा है, आप प्रिंट फंक्शन का यूज़ करिए, पैरेंथेसिस लगाइए। इस पैरेंथेसिस के अंदर आपको स्ट्रिंग के फॉर्मेट में, मतलब सिंगल कोट्स डबल कोट्स का यूज़ आप कर सकते हैं। आपको एक मैसेज लिखना है, वो मैसेज कुछ भी हो सकता है, अल्फ़ाबेट्स, नंबर्स या स्पेशल कैरेक्टर्स का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। आप जो भी प्रिंट करना चाहते हैं स्क्रीन पर, आप उस मैसेज को इस प्रिंट फंक्शन के अंदर लिख दीजिए, वो प्रिंट हो जाएगा। किसी भी वेरिएबल का मान अगर प्रिंट करना है तो भी आप प्रिंट फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर एज एक वेरिएबल है, जो भी वैल्यू इस एज वेरिएबल का होगा वो स्क्रीन पर आपको डिस्प्ले हो जाएगा। किसी एक्सप्रेशन की वैल्यू भी या रिजल्ट भी आप स्क्रीन पर प्रिंट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है टू प्लस थ्री, तो दो प्लस तीन का जो रिजल्ट आएगा वो स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएगा। इसको हम करके भी देख लेते हैं। आपको लिखना है यहाँ पे प्रिंट फंक्शन, पैरेंथेसिस लगाना है और इस पैरेंथेसिस के अंदर आपको एक मैसेज लिखना है। आप सिंगल कोट्स या डबल कोट्स का उपयोग कर सकते हो। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हेलो। फाइल को सेव कर लीजिए। रन का ऑप्शन, रन मेनू पे क्लिक करिए, रन मॉड्यूल, शॉर्टकट है F5। आप F5 से भी इस प्रोग्राम को रन कर सकते हैं। ये आउटपुट आपको दिख रहा होगा हेलो, ठीक है। किसी भी मैसेज को आप वेरिएबल के साथ भी प्रिंट कर सकते हैं। आपको यहाँ पहले मैसेज लिखना है स्ट्रिंग के रूप में, फिर आपको एक कॉमा लगाना है और फिर आपको वेरिएबल का नाम लिखना है। आप ये याद रखिएगा, किसी भी स्ट्रिंग को किसी भी दूसरे टाइप के साथ, जैसे इंटीजर, ऐड नहीं कर सकते हैं। ये प्लस चिन्ह आप मत लगाइएगा, ये ध्यान रखिएगा। कॉमा लगाना है यहाँ पर मैसेज को वेरिएबल से अलग रखने के लिए। फॉर एग्जांपल, जैसे हमने यहाँ लिखा एज पर असाइनमेंट, फिर स्ट्रिंग के अंदर जो जैसा है वो वैसा ही स्क्रीन पर जाएगा और इस वेरिएबल का मान स्क्रीन पर दिखेगा। फॉर एग्जांपल, अगर एज असाइन लिखा है स्ट्रिंग अंदर, तो वो ऐसे ही दिखेगा। एज की वैल्यू मान लेते हैं बीस है तो वो बीस वैल्यू यहाँ बगल में दिखाई देगा। अगर आपको एक से अधिक वेरिएबल और मैसेज प्रिंट करना है तो आप पहले मैसेज लिखिए, कॉमा लगाइए, फिर वेरिएबल का नाम लिखिए, फिर कॉमा लगाइए, फिर अगला मैसेज, फिर कॉमा, फिर वेरिएबल, फिर कॉमा। तो आप ऐसे कई सारे वेरिएबल और मैसेज को एक ही प्रिंट के अंदर लिख सकते हैं। जैसे ए बराबर ये एक स्ट्रिंग है तो ये स्क्रीन पर वैसे ही आएगा जैसे लिखा हुआ है। ए बराबर, यहाँ ए का मान आ जाएगा, मान लेते हैं ए का मान है एक, ये वैसे का वैसा ही आएगा क्योंकि स्ट्रिंग में है। फिर बी का मान मान लेते हैं बी का मान दो है तो A assign one, B assign two, ऐसे स्क्रीन पर दिख कर आएगा। मान लेते हैं ए बराबर एक, बी बराबर दो। प्रिंट के अंदर हमको पहले ए का मान लिखना है, ए बराबर, फिर कॉमा के बाद ए का मान, फिर कॉमा, स्ट्रिंग में जो लिखूंगा वो वैसे का वैसा स्क्रीन पे जाएगा। बाकी वेरिएबल का नाम आपको बाहर ही लिखना है कॉमा के बाद। इसको रन करके देखिए। आउटपुट और कोड को एक बार ध्यान से देख लीजिए। यहाँ ए बराबर वैसे का वैसा स्क्रीन पर है, फिर ए का मान आ रहा है एक, फिर बी बराबर वैसे का वैसा स्क्रीन पर है, फिर बी का मान आया दो। ठीक है, अब हम समझते हैं फॉर्मेट मेथड के द्वारा कैसे वेरिएबल के मान को दर्शा सकते हैं। देखिए, आपको कई सारे वेरिएबल के मान अगर स्क्रीन पर प्रिंट करना है तो आप ऐसे ढेर सारे कॉमा लगा के लिखने की ज़रूरत आपको नहीं है। आप सिंपली एक स्ट्रिंग के अंदर मल्टीपल वेरिएबल्स के मान को भी डिस्प्ले कर सकते हैं। करना आपको क्या है, आपको ये करली ब्रेसेस यूज करना है। करली ब्रेसेस स्ट्रिंग में इस जगह पर प्लेस होल्डर का काम करेंगे। प्लेस होल्डर, प्लेस होल्डर ऐसे जगह होते हैं जो कुछ वैल्यू को बाद में रखेंगे, यानी इस करली ब्रेस के जगह पे क्या आएगा वो आपको इस फॉर्मेट मेथड के अंदर बताना है। जैसे पहले ब्रेस पे पहला वेरिएबल का मान, दूसरे ब्रेस के अंदर दूसरे वेरिएबल का मान दिखाई देगा। अगर इनका जगह निर्धारित करना है तो आप नंबर्स को भी यूज कर सकते हैं, जहां पहले वेरिएबल को जीरो वैल्यू दिया जाता है और दूसरे वेरिएबल को वन। प्रिंट के अंदर पहले आप मैसेज लिख दीजिए ए बराबर, फिर बी बराबर, फिर जहां आपका स्ट्रिंग खत्म होगा वहां पे डॉट लगाना है, फॉर्मेट मेथड का नाम लिखना है, फिर इसके अंदर वेरिएबल्स देने हैं। दो ब्रेसेस मैंने यूज़ किया, एक यहाँ एक यहाँ। तो दो वेरिएबल के मान लिखने होंगे, एक ए और दूसरा बी। देखिए, हमने यहाँ इन वैल्यूज़ नहीं दिए हैं तो जो पहला वेरिएबल होगा वो पहले वाले प्लेस होल्डर पे जाएगा और जो दूसरा वेरिएबल है दूसरे प्लेस होल्डर पे जाएगा। इसको रन करके देख लीजिए। यहाँ पर ए का मान पहले वाले प्लेस होल्डर पे आ रहा है और दूसरा वाला वेरिएबल का मान दूसरे प्लेस होल्डर पे आ रहा है। ठीक है? तो अब आपने यहाँ ढेर सारे कॉमा को नहीं लगाया है, आपने सिर्फ़ एक ही स्ट्रिंग दिया है और दोनों वेरिएबल्स के मान आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। अब हम समझते हैं वैल्यू इनपुट कैसे लिया जाएगा। देखिए, इनपुट फ़ंक्शन बना हुआ है पाइथन में वैल्यूज़ को इनपुट कराने के लिए और जो भी डाटा इनपुट होता है वो स्ट्रिंग में बदल दिया जाता है इनपुट फ़ंक्शन के द्वारा। मतलब अगर आप कोई नंबर भी इनपुट कराएँगे यूज़र से इनपुट फ़ंक्शन के द्वारा तो वो भी स्ट्रिंग के टाइप में ही इनपुट होगा। इनपुट फ़ंक्शन को बनाया ही ऐसा गया है कि जो भी डाटा वो इनपुट लेगा, स्ट्रिंग में ही बदल कर सेव करेगा वैल्यू को। लिखना कैसे है आपको? आपको यहाँ इनपुट फ़ंक्शन का नाम लिखना है, पैरेंथेसिस लगाने हैं, फिर यहाँ एक आइडेंटिफायर लिखना है। आइडेंटिफायर एक नाम होता है जिससे उस वैल्यू को पहचाना जाएगा। आपको मैंने पहले भी बताया है कि जो भी वैल्यू होते हैं पाइथन में उनको हम ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं और हर ऑब्जेक्ट एक नाम यानी टैग से जुड़ा होता है। तो वही नाम आपको यहाँ पे लिखना है जिस नाम से उस वैल्यू को जोड़ा जाएगा या बंधा रहेगा। क्या इनपुट करना है ये बताने के लिए आप इनपुट फ़ंक्शन में एक मैसेज भी लिख सकते हैं। कैसे करना है इसको? सबसे पहले इनपुट फ़ंक्शन आप ऐसे लिख लीजिए। फिर यहाँ एक वेरिएबल का नाम लिखना है। मैं यहाँ वेरिएबल का नाम वी ए आर लिख देता हूँ। बीच में लगाना है आपको असाइनमेंट ऑपरेटर। ये जो असाइनमेंट ऑपरेटर है ये इनपुट से रिसीव किए गए डेटा को वी ए आर नाम के वेरिएबल में स्टोर कर देगा। ठीक है, तो इस फ़ंक्शन से जो भी डाटा मिलेगा वो इस वेरिएबल के अंदर रख दिया जाएगा और स्ट्रिंग टाइप का ही रखा जाएगा क्योंकि इनपुट फ़ंक्शन स्ट्रिंग में वैल्यू को बदल देता है। फिर हम वैर में आने वाले डेटा का टाइप भी चेक कर सकते हैं टाइप फ़ंक्शन की मदद से। ठीक है, जब भी आप किसी इनपुट फ़ंक्शन का यूज़ करके प्रोग्राम आप रन करेंगे तो आप एक वर्टिकल लाइन देख पा रहे होंगे जो ब्लिंक हो रहा है स्क्रीन पर। ये उस इनपुट फ़ंक्शन के काम को दर्शा रहा है, यानी अब आपको यहाँ इनपुट करना है कोई वैल्यू। जब तक आप इनपुट नहीं करेंगे प्रोग्राम का अगला स्टेटमेंट रन नहीं किया जाएगा।
तो आप कोई वैल्यू, जैसे मान लेता हूँ मैं 65 इनपुट किया हूँ, वैल्यू भेजने के लिए इंटर की प्रेस करना है तो इंटर की जैसे ही आप प्रेस करेंगे इनपुट फंक्शन का काम कंप्लीट हो जाएगा और वो वैल्यू को वेरिएबल में स्टोर कर देगा। फिर वेरिएबल के मान मिलने पर अगला लाइन का आउटपुट दिखाई दे रहा होगा आपको, class S T R S T R का मतलब जो वेरिएबल है वी ए आर उसकी वैल्यू स्ट्रिंग टाइप की है। तो टाइप फंक्शन से टाइप पता चलता है। वी ए आर एक वेरिएबल है जिसमें इनपुट के द्वारा जो वैल्यू आया वो रखा गया है वेरिएबल के अंदर। अब हम समझते हैं आइडेंटिफायर क्या होता है। आइडेंटिफायर नाम होते हैं जो प्रोग्राम में इस्तेमाल किए गए हैं और ये नाम प्रोग्रामर के द्वारा दिया जाता है। जैसे हमने यहाँ पे एज लिखा, ये एज नाम मैंने ही बनाया है और उसमें वैल्यू रखा है दस। ये फर्स्ट नेम भी एक नाम है जिसमें वैल्यू रखा हुआ है स्वप्निल, ठीक है। तो ये भी एक आइडेंटिफायर यानी कि एक नाम है। आइडेंटिफायर को नाम देने के कुछ नियम हैं, जैसे आइडेंटिफायर का जो नाम है वो एक लेटर या अंडर स्कोर के द्वारा ही शुरू हो सकता है, बाकी किसी का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। कोई भी एक कीवर्ड नहीं हो सकता है। keywords क्या होते हैं? ऐसे शब्द होते हैं जिनका मतलब पाइथन में पहले से बता दिया गया है कि वो क्या काम करेंगे। कीवर्ड को हम इसी वीडियो में आगे डिटेल में जानेंगे। केस सेंसिटिव होते हैं, इसका मतलब अगर आपने कोई वेरिएबल स्मॉल ए नाम से बनाया है तो आप अगला वेरिएबल कैपिटल ए नाम से बना सकते हैं, क्योंकि ये स्मॉल ए और ये कैपिटल ए दोनों अलग अलग हैं। फर्स्ट लेटर डिजिट नहीं हो सकता है, जैसे आप वन ए नहीं लिख सकते हैं किसी भी वेरिएबल का नाम, आप वन टू थ्री नहीं लिख सकते हैं किसी भी वेरिएबल का नाम, तो डिजिट से तो स्टार्ट नहीं हो सकता है। स्टार्टिंग आपका कोई ना कोई अल्फाबेट या अंडर स्कोर हो सकता है। वाइट स्पेसेस अलाउ नहीं है, यानी अगर आप कोई नाम लिखते वक्त आप स्पेस दे देते हैं फिर वैल्यू आप रखते हैं तो यहाँ स्पेस नहीं दे सकते हैं। केवल अंडर स्कोर स्पेशल कैरेक्टर के रूप में आप यूज कर सकते हैं। स्पेशल कैरेक्टर में अंडर स्कोर का मतलब जैसे ए अंडर स्कोर बी, ये आप वेरिएबल का नाम लिख सकते हैं। अंडर स्कोर ए बराबर पाँच ऐसा भी लिख सकते हैं। ए अंडर स्कोर बराबर छः ऐसा भी मान लिख सकते हैं। आप अंडर स्कोर को बीच में, स्टार्टिंग में, लास्ट में कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप क्वेश्चन मार्क इस यूज करेंगे तो इसमें आएगा आपका एरर। आप क्वेश्चन मार्क या फुल स्टॉप या कॉमा आप बाकी किसी स्पेशल कैरेक्टर का यूज़ नहीं कर सकते हैं। कुछ सही और कुछ गलत आइडेंटिफायर्स को अब हमको पहचानना है। जैसे ए एक अल्फ़ाबेट है, ये सही है। फ़र्स्ट नेम में बीच में अंडर स्कोर है, कोई दिक्कत नहीं है, अंडर स्कोर का यूज़ आप कर सकते हैं शब्दों को जोड़ने के लिए। यहाँ स्पेस भी नहीं है तो ये सही है। पिन कोड, यहाँ देखिए बीच में आपको स्पेस दिख रहा है तो वाइट स्पेस का यूज़ आप नहीं कर सकते हैं, ये गलत है। वन बी, वन यानी डिजिट से ये स्टार्ट हो रहा है, इसलिए ये भी गलत है। रिटर्न, रिटर्न एक कीवर्ड है, ठीक है, और keywords का यूज़ भी आप नाम में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। एट द रेट एक स्पेशल कैरेक्टर है, जो कि सिर्फ स्पेशल कैरेक्टर में अंडर स्कोर ही यूज़ कर सकते हैं, इसलिए एट द रेट लगा होने की वजह से ये इनवैलिड है, ठीक है। अब हम समझते हैं keywords क्या होते हैं। देखिए keywords कुछ रिजर्व्ड यानी सुरक्षित किए गए शब्द होते हैं जिनका एक विशेष अर्थ होता है, उद्देश्य होता है, जिनका उपयोग अन्य किसी पर्पस के लिए या किसी दूसरे कामों के लिए आप नहीं कर सकते हैं। आपके सामने सभी keywords के नाम दिखाई दे रहे हैं, आप अगर आप इनको नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। उनका पहला अक्षर कैपिटल आपको दिख रहा होगा, बाकी जितने भी keywords हैं वो उन अपर केस यानी कैपिटल में नहीं है, सभी लोअर केस हैं। अब हम समझते हैं typecasting क्या होता है। देखिए एक डेटा के प्रकार को दूसरे प्रकार में बदलने की प्रक्रिया को typecasting कहा जाता है। typecasting का मतलब अगर कोई वैल्यू लिखा है दो, तो इसको बदल के आप स्ट्रिंग का दो कर दीजिए या इसको बदल के आप 2.0 यानी फ्लोट का कर दीजिए। तो अब जो दो पहले इंटीजर में था, अब वो दूसरे टाइप यानी फ्लोट या स्ट्रिंग में बदल गया है। ये दो प्रकार का होता है, एक होता है इम्प्लिसिट और दूसरा होता है एक्सप्लिसिट। इम्प्लिसिट जो सॉफ्टवेयर के द्वारा या कंप्यूटर के द्वारा ऑटोमेटिक कर दिया जाता है वो इम्प्लिसिट कहलाता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने दो वैल्यूज को यहाँ प्लस करने के लिए लिखा है, तो यहाँ पे लिखा है दो जो कि इंटीजर है, यहाँ पे लिखा है 3.3 जो कि फ्लोट है। तो जब भी किसी इंटीजर वैल्यू को फ्लोट वैल्यू से आप ऐड करते हैं तो इंटीजर वाली वैल्यू पहले फ्लोट में चेंज हो जाती है, यानी ये दो हो जाएगा 2.0 और ये 3.3 पहले से फ्लोट में लिखा है। तो अब जो कि दोनों वैल्यूज सेम टाइप के हैं, अब इनके बीच में एडिशन किया जाएगा और वैल्यू या रिजल्ट मिलेगा 5.3। तो ये कन्वर्जन कंप्यूटर खुद करता है, तो इसीलिए हम इसको इम्प्लिसिट या ऑटोमेटिक typecasting कहते हैं। जब प्रोग्रामर खुद इंस्ट्रक्शन देता है कंप्यूटर को कि नहीं आप उसके टाइप को चेंज कर लीजिए, तो ऐसा typecasting मैनुअल या एक्सप्लिसिट typecasting कहलाता है। फॉर एग्जांपल इसी को हम यहाँ पे जैसे दो मैंने यूज़ किया है, प्लस में लिखा है 3.3, लेकिन इस दो को हमने कहा कंप्यूटर से कि आप उसको फ्लोट में चेंज करिए, तो फ्लोट में वैल्यू हो जाएगा 2.0, फिर वो 3.3 से ऐड होगा।
फिर रिजल्ट आएगा 5.3। यहाँ प्रोग्रामर ने खुद इंस्ट्रक्शन दिया है कि दो को फ्लोट में कन्वर्ट कर लिया जाए, तो ये मैनुअल या एक्सप्लिसिट typecasting है। typecasting करने के लिए कई सारे फंक्शंस python में पहले से मौजूद हैं। फंक्शन ये इंटीजर में बदलने के लिए है, फ्लोट फंक्शन ये फ्लोट वैल्यूज़ यानी जीरो पॉइंट वाले वैल्यूज़ होते हैं उनके लिए है, S T R function string type में कन्वर्ट करने के लिए है, टपल फंक्शन टपल में कन्वर्ट करने के लिए है, सेट फंक्शन सेट में कन्वर्ट करने के लिए है, लिस्ट लिस्ट में कन्वर्ट करने के लिए लिस्ट फंक्शन, डिक्शनरी में बदलने के लिए डिक्शनरी फंक्शन। यहाँ सिर्फ इंपॉर्टेंट फंक्शंस का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। अब हम समझते हैं इनपुट लिया कैसे जाएगा, क्योंकि अभी तक आपने जो इनपुट लेने के तरीके को देखा था उसमें सिर्फ स्ट्रिंग टाइप का ही वैल्यू आ रहा था, और उसके बाद फिर मैंने आइडेंटिफायर को समझाना शुरू किया, फिर हमने keywords को समझाना शुरू किया, फिर typecasting को समझाना शुरू किया। तो वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं एक इनपुट को सही तरीके से इनपुट लेने के लिए, ठीक है। तो वो तीनों चीज़ें अगर आप अच्छे से समझ गए हैं, जैसे keywords, आइडेंटिफायर्स और typecasting, अगर ये चीज़ें आप अच्छे से समझ गए हैं तो फिर आप इनपुट लेना स्टार्ट कर सकते हैं। इनपुट लेने का जो सिंटैक्स है, एक नाम आपको इधर लिखना है लेफ्ट साइड में, एक वेरिएबल का नाम होता है वो, और फिर यहाँ इनपुट फंक्शन लिखना है राइट साइड में यानी बाएं, और बीच में असाइनमेंट ऑपरेटर राइट साइड की वैल्यू को लेफ्ट साइड रखने के लिए होता है। इनपुट फंक्शन के अंदर आप एक मैसेज भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैसेज यूज़र को गाइड करने के लिए होता है कि यूज़र को क्या इनपुट करना है। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ लिखा है इंटर योर एज, तो स्क्रीन पर ये ऐसे ही लिख कर आएगा इंटर योर एज, तो यूज़र को ये जानकारी हो जाएगा कि उसे एज इनपुट करना है। तो जब भी इनपुट फंक्शन काम करता है आपको स्क्रीन पर एक वर्टिकल लाइन ब्लिंक होता हुआ दिखाई देगा, यानी वो स्क्रीन पर आएगा जाएगा, तो इसका मतलब वो इंतजार कर रहा है यूजर के वैल्यू इनपुट करने का, और जैसे ही उसको वैल्यू इनपुट मिल जाता है वो बाकी का काम कंटिन्यू करता है। जैसे यहाँ एक वेरिएबल है एज और यहाँ आपने लिखा इनपुट फंक्शन, सेव करके इसको रन करिए तो यहाँ आप एक वर्टिकल लाइन देख रहे होंगे जो ब्लिंक हो रहा है। इसका मतलब वो वैल्यू इनपुट करने का इंतजार कर रहा है, और जैसे ही आप वैल्यू इनपुट करके इंटर की प्रेस करते हैं उसका काम कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, अगर इनपुट फंक्शन आप डायरेक्टली ऐसे यूज करेंगे तो वो स्ट्रिंग टाइप का वैल्यू ही स्टोर करेगा।
तो अगर आपको वैल्यू चेंज करना है, दूसरे टाइप का करना है तो आप कैसे इनपुट लेंगे? आप पहले इनपुट फंक्शन यूज़ करिए, एक मैसेज लिख दीजिए इंटर योर एज। तो जब इसको आप रन करेंगे तो एक मैसेज आएगा इंटर योर एज और यहाँ वर्टिकल लाइन दिखाई देगी जो ब्लिंक होगा और ये इंतज़ार करेगा वैल्यू इनपुट करने का। मान लेते हैं वैल्यू इनपुट हुआ है 12, इंटर की प्रेस करेंगे, वैल्यू ये 12 उसी वेरिएबल में जाएगा जिस वेरिएबल को आपने लेफ्ट साइड लिखा हुआ है। तो एज की वैल्यू हो गया 12। ठीक, उस 12 को आपने इंट फंक्शन से इंटीजर में बदला, तो जो 12 यहाँ से गया था वो स्ट्रिंग टाइप का था, इंट फंक्शन की वजह से वो इंटीजर में बदल गया और इंटीजर का 12 होने के बाद वो फिर उसी वेरिएबल के पास गया, यानी एज की नई वैल्यू अब हो गया इंटीजर का 12 और इस स्ट्रिंग वाले 12 से इसका कनेक्शन हट जाएगा, क्योंकि एक वेरिएबल एक समय पे एक ही वैल्यू रख सकता है। तो एज की अब नई वैल्यू हो गया इंटीजर का 12 और जब आप उस ए का टाइप प्रिंट करेंगे स्क्रीन पर तो वो ऐसे लिख के आएगा क्लास इंट, मतलब वो अब इंटीजर टाइप का है। देखिए, अगर आपको ये typecasting वाला काम दो, दो लाइन में नहीं करना है तो आप इसको सिंगल लाइन पर भी कर, कर सकते हैं। आप जहां पर इनपुट फंक्शन लिखे हुए हैं उस इनपुट फंक्शन को इंट फंक्शन के अंदर ही लिख दीजिए। ठीक है, तो जैसे आपने लिखा इंट फंक्शन, इंट फंक्शन किस चीज का इंटीजर में बदलेगा, वो वैल्यू को इंटीजर में बदलेगा जो इनपुट से आया हुआ है। देखिए, इनपुट फंक्शन से जो वैल्यू रिसीव होता है उसी जगह पर आता है जहां इनपुट फंक्शन लिखा है। मान लीजिए इनपुट यूजर करता है 12, तो वो स्ट्रिंग का 12 यहाँ आएगा, वो स्ट्रिंग का 12 इंट फंक्शन से इंट में बदल जाएगा और फिर वो वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगा इंटीजर में ही। तो आप इसी एक ही लाइन पर दोनों स्टेप को लिख सकते हैं। फिर जब आप ए का टाइप प्रिंट करेंगे तो वो इंट प्रिंट करेगा। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही। आने वाले वीडियोस में हम बाकी के टॉपिक्स को कवर करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।